तो आप सोच रहे होंगे कि कौन है हमारे आज के खास महमान जी वो कोई और नहीं हिंदुस्तान के जाने माने अभिनेता श्री राजेंद्र गुपता जी है तो आईए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि किस तरह से वो एक वहवसाहिक परिवार से निकल कर एनेसडी और फिर फिल्मी जगत में आए स्टेज अब प्रिजेंट्स टेंथ चलो थीटर नैशनल फेस्टिवल में आज हमारे बीच मौजूद हैं हिंदुस्तान के जाने माने अभिनेता श्री राजेंद्र गुपता जी सर मैं किरंदत आपका चलो थीटर के मीडिया मंच पर स्वागत करती हूँ सर आप लगबग 50 साल पहली नैशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के लिए निकल गए थे सर आपके लिए वो कितना मुश्किल रहा होगा एक व्यवसाइक परिवार से निकल कर जाना और क्या-क्या चुनोतियों का सामना करना पड़ा उस समय आपको उतना ही मुश्किल रहा जितना हो सकता है क्योंकि नाटक किक्षेत्र में कोई किसी किसम का करियर तो उन दिनों था ही नहीं तो स्वभाविक है माबाप जो है ऐसे हालात के अंदर जब कोई बच्चा एक ऐसी विधा में जाना चाहता है तो उनको लगता है यह तो मतलब शौक तक तो समझ में आने वाली बात है लेकिन उसको प्रोफेशन कैसे बना सकते हैं तो इसलिए जो भी एक साभाविक रियक्शन किसी का भी हो सकता है माबाप का क्योंकि हर माबापन बच्चे की बेहतरी और बेहतर भविष्य की चाहते हैं तो वही उसी तरह का हालात मेरे याभी थे कोई अलग कुछ खास नहीं थे इतना जरूर है कि शायद जहां पर बच्चों को स्वैम ही अपना भविष्य अपना सब कुछ खुदी करना होता है वहां शायद इतनी सोच विचार या उसके पीछे इतना ध्यान नहीं दिया जाता ठीक है आपको मेहनत करनी है खुदी अपना जीवन बनाना है तो ठीक है आप ऐसी लाइन चुननी है बहुत मुश्किल है जो आप चुन लीगे लेकिन जहां पर थोड़ा पैतरिक रूप से एक आपके पास एक बिजनस की संभावना है जो बच्चों को आटोमेटिकली बिजनस करना होते है जिनके माबाप का ठीक ठाक अच्छा खासा बिजनस हो या फैक्टरी वगरा हो तो वहां तो सभाविक रूप से बच्चे वही करते हैं इसलिए वहां थोड़ा जादा और स्विकार नहीं कर पाते हैं क्या एक अच्छी खासी एस्टैबलिष्ट लाइफ जो आपको मिल सकती है उसको छोड़कर आप एक ऐसी दुनिया में जाना चाहते हैं जिसके बारे में ना तो कोई जानता है और ना जिसका भविश्य किसी को नहीं मालो तो ठीक है सर आप भी कही ना कहीं उसी परिवार से बिलॉंग करते हैं जहां पर बिजनस करते थे तो फिर आपके लिए भी तो मुश्किल रहा होगा ना सर मतलब आपने किस तरह से रुख मोड़ा थीयटर की तरफ नहीं कोई देखे उत्रा ही मुश्किल होता है जिर वड़ा नॉर्म स्ञा पार समझाएंगे कोशिश करेंगे कि भही समझ जाए ढाटेंगे उसके बास मैं ने समझेगा तो क्या करेंगे यह तो बच्चा मांजाए या भाबाभ मांजाए ज्यादातर होता यह कि मुझे लगता है माबाभ मानते है क्योंके माबाप ultimately बच्चे को नहीं छोड़ सकते वो हार कर, ठक कर, जबरदस्ती, रो कर, पीट कर मानते हैं, मान जाते हैं उसको मान जाना कहिए या क्या करें मरता क्या ना करता, मजबूरी का नाम तो सर आपको पहले कब पता चला रंग मंच के बारे में जिससे आप अट्रेक्ट हुए या आपने सोचा कि हाँ, मुझे यही करना है, मुझे एक्टिंग ही करनी है मैं यू तो मुझे याद पढ़ता है, मैंने हाई स्कूल में भी पानीपत में नाटको में भाग लिया नाटक मतलब आम तरपर स्कूल कॉलेज़े में, स्कूल के लेवल पर पर वो होते थे एन्वल फंक्शन जो होते हैं स्कूल के एन्वल फंक्शन उसमें इस तरह की कुछ एक्टिविटीज होती थी गाने की या के नाटक पग्यारा की तो मुझे याद है मेरे शायद मैं आठी क्लास में था या छटी क्लास में मुझे याद नहीं एक नाटक हुआ था हमारे एक टीचर थे जो इंट्रस्टिट थे नाटकों में वैसे तो वो अंग्रेज ही पढ़ाते थे राजिंद्र मनोत्रा तो उन्होंने एक नाटक किया करवाया था हम लोगों के साथ महारणापरताप और उनके वो थे कोशाध्यक्ष क्या भामाशा उनकी जिंदगी पर एक नाटक करवाया था जिसमें मुझे उन्होंने महारणापरताप की भूमी का दी थी तो तब मैंने वो किया था उसके बाद मतलब गलियों में स्कूल छोटे लेवल पर भी हम रामदीला के दिनों में खूब नाटक वाटक जितना कर सकते हैं बच्चे जितना आता है या देखते हैं थोड़ा बहुत उसको रिपीट करने कोशी करते हैं वो करते थे नाटक देखा करता था वो बच गए तीन बच गए नाटक शुरू भी लेट होते थे खतम भी लेट होते थे तो वहां भी कई बार घरवालों की नाराजगी सहनी पड़ती थी कहां मैटकता है रात को इतने इतने लेट आना जाना मगर अच्छा लगता था मतलब आज याद करता हूं तो मुझे श वही पर मुझे पता लगा हमारे कुछ अपने दोस्त जो हमारे सीनियर थे और नाटको में हिस्सा लेते थे उनके साथ बात करते करते पता लगा दिल्ली में कोई नेशनल स्कुलो ड्रामा नाम की चीज है कि वहां आप जाना चाहे तो तो मैं बड़ा एक्साइटेट हुआ उनी के साथ मैं दिल्ली गया पता किया फॉर्म वंभरा तो एड्मिशन हो गया तो कब कैसे इधर पहुंच गया सर जैसे अभी आपने कहा कि आप युनिवर्सिटी में लोगों से मिले जो कि थेटर करते थे और वहां से आपको नेशनल स्कुल ड्रामा के बारे में पता चला और फिर आप वहां गए सर जो आज की हमारी पीड़ी है वो थेटर को इतना समय नहीं दे पाती है लेकिन वो चाहती है कि उसका एनसडी में एड्मिशन हो जाए और वो बॉलिवोड चले जाए वहां पर जाकर काम करें तो इस पर आप क्या कहेंगे ठीक है जो वो करते हैं जो सोचते हैं यह कोई गलत नहीं है क्योंकि खासकर आज के बच्चे के सामने एक गोल नजर आता है उसको हमारे सामने गोल नहीं था हमारे सामने तो हम शायद कल्पना भी नहीं कर पाते थे अंदर ही अंदर शायद चाहते रहे हो सबकॉंशियस ले पर बट उसको मतलब यहां तक भी पूरी तरह से उसकी कलपना नहीं कर सकते थे यह देखते भी नहीं थे उस खाब को खाब भी वो अंदर ही दबा रहता होगा मगर कही नहीं तो मैं सोचता हूँ अगर अनिलाइज किया जाए तो वो रहा ही होगा क्योंकि नाटक तो आप को कब देखने को मिलते हैं रामलीला के दिनों में हैं और कुछ कंपने आई ही चैह वो लोकल हैं कुछ बाहर की हैं नाटक की और चले गए मगर आपके बश्चे के कोमल विदय पर उसका इसकदर स्ट्रॉंग प्रभाव पढ़ता है कि वो उसके साथ करने लगता है उसको जीना चाहता है उस जीवन को वो जो रियल लाइफ में नहीं मिलता है मुझे लगता है बहुत जादा तर ये भी हो सकता है हर एक की अपनी नाटक में आने के नाटक करने के नाटक की जरूरत अपने अंदर की जरूरत की अलग अलग कारण होते हैं हर आ कितना अपने आसपास के बच्चों के साथ, अपने आसपास के समाज, अपने स्वेम के घर के अंदर वो कितना comfort level है उसका, या कितना वो अकेला है और मुश्किल होता है उसे adjust करना या एक natural, normal, स्वभाविक relationship दोस्तों या घरवालों के साथ बनाना, तो वो बहुत साथ अलग अलग कारण हैं जिसकी वज़े से नार्ट्यक की दुनिया की दरफ आप खेशते हैं, कई लोग उसके glamour से प्रभावित होकर उसकी तरफ जाते हैं, कई लोग उस नाम को देखते हैं, शोहरत को, ग्लैम पैसे को, और कितनी चाका चौंद हैं, उससे प्रभावित हो पर जाते हैं, मगर उसकी तरफ जाना, मुझे लगते हैं मैं उसको सिनेमा को और उसको अलग नहीं देखता हूँ, क्योंकि सिनेमा इसकदर हमारे आसपास, हमारे जीवन में इसकदर घर कर चुका है, और तब भी था, आज उससे कई गुना जादा हो गया है, कि उससे प्रभावित होना, कोई glamour को लेकर कोई emotional उसको लेकर कोई कहानियों को लेकर कोई उनके उनके पास्तरों के साथ emotionally attached महसूस करता है किसी भी कारण से मगर उसके प्रतियाकरशन होना बड़ा स्वभाविक है और उसको देखकर फिर क्योंकि और कोई तरीका उसे दिखता नहीं है तो नाटक उसके आसपार गली महले school, college में समझा के होते रहने है तो उनमें अपनी उस इच्छा को जो अंजाने में अंदर घर कर गई है उसको उसको थोड़ा सा पूरा होते वे शायद देखता है या कोशिश करता है तो वो नाटक करने लग जाता है अब उस नाटक करने के पीशे और या करने के बाद भी सीधा वो वहाँ जाना चाहता है बड़ा स्वभावी कही है ये कुछ गलत नहीं है इसको जिस तरह से देखा और डिसकस किया जाता है वो थोड़ा सा मुझे लगता है नेगेटिव सा देखा जाता है जो मुझे लगता है बड़ा सूडो एप्रोच है उसको नेगेटिव देखना के नहीं नहीं फिल्मों में ये तो जाना चाहता है अरे तो फिल्मों में ही तो जाना चाहेगा नाटक है कहा हूं उसके जीवन में कितने नाटक आप देखते हैं स्कूल, कॉलेज में आपने देख लिए तो देख लिए otherwise कहां आप मनरंजन के लिए कहां देखते हैं या कभी उसमें देख लिए आपने क्या बोलते हैं राम लीला के दिनों में तो ठीक है वो और सिनिमा क्या है अल्टिमेटली नाटक का ही एक्स्टेंशन है ना फर्क इतना है कि वो लाइव ओडियंस के सामने हैं जिसको सिरफ दो सो, पान्सो, साथ सो तीन सो लोग, ढाई सो देखते हैं और वो एट ए टाइम सैंकडो हजारों थेटर में देखा जाता है एक एक थेटर में पांच पांच सो लोग एक एक शो में पांच शो होते हैं दिन में कितने करोडों लोग उसको देखते हैं एक हफते में कितने लाकों लोग देख चुके होते हैं नाटक सारी उमर भी आप कर लेंगे, शायद आप 5-10-15,000 लोगों तक पहुंचेंगे, पूरी जीवन में 20,000 लोगों तक पहुंच जाएंगे, टोटल, तो जो असलियत है, उससे चुका, अबुक, सही है, असलियत है, गलत है, और क्या उसके कारण है, वो एक पूरा अलग व हो और भी टांवच से तक बहुत है। पहले बहुत होता था रामिला का मतला हमारे बच्पन में तो बहुत होता था जी बट आजकल बिल्कुल भी नहीं होता है हाँ, करेक्ट है, वो अधसल कमेर्शिलाइजेशन इतना हो गया है न चीजों का और इतना ज्यादा स्क्रीन एंटर्टेन्मेंट उपलब्ध है, फोन पर भी है, तेलिविजन पर घर में तेलिविजन है, उस पर है, फिल्में तो है ही है और लगातार उनकी 24 गंटे आप विज्यापन के पूरी दुनिया में आप जी रहे हैं, जहां सबसे ज़्यादा कोई चीज आपको प्रभावित करती है, सबसे ज़्यादा जाएं जाएं आपके पूरे दिल और दिमाग पर करती है, तो वो विज्यापन की दुनिया है और उस सबका तालुक अल्टिमेटली पैसे से है, उसमें खुब पैसा भी लगता है, तो नाटग, रामलीला, कोई भी चीज के पास इतना पैसा नहीं है कि वो अपने आपको इतना प्रमोट कर सके, तो जब प्रमोट नहीं कर सकते तो उसकी इतनी चर्चा भी नहीं होती, तो उतनी मेहनत नहीं करते, वो पैशन भी नहीं है, पैशन है लोगों में जो करना चाहते हैं, फिर डारेक्ट, डिजिटल माधियम से या उनसे जुनना चाहते हैं, वो रामलीला क्यों करें? पहले करते थे शायद तो इसलिए जादा क्योंकि और कोई रस्ता नहीं था उन अब वो नाटक बेशक हो रहे हैं, बहुत पूरे देश में हो रहे हैं, हर छुट-छुटे शहर में हो रहे हैं, मगर आप यह देखिए, वो सब के सब नाटक, मुझे तो अब यह लगने लगता है कभी-कभी, नाटक एक तरह से, एक तरह की exercise institution हो गई है for cinema, जी, बिल्कुल Especially acting, acting के लिए वो एक प्रस्क्शन का महौल एक देता है, प्रस्क्शन के school बन, इने भे आप उनको कह सकते हैं, नाटक करना, नाटक की संस्थाएं, एक तरह से वो directly उसकी exercise है, cinema और television की, वो अपने आप में end नहीं है, हो भी नहीं सकता, क्योंकि आप कितने show कर लोगे हैं, कह कहां से वो पैसा आएगा show करने का, जो एक महीने, दो महीने rehearsal करते हैं, 20 लोग, 25 लोग, कभी कभी 40 लोग, आप सूचिए उनकी manpower का, कितना पैसा एक से उसको पैसे में convert किया जाए, कितनी मेहनत उसमें जा रही है, और return क्या है, आप ये तो छाप लेते हैं बड़े- जो एक आदमी काम कर रहा है, एक लड़का, देर दो महीने लगाता है एक नाटक के अंदर, छेशे घंटे रिवर्सल करता है, उसका तो convert नहीं हो पाता, उसकी मेहनत तो उसको, पैसे के रूप में तो मिली नहीं पाती है, बिलकुल, ये बड़ी विरंबना है, हम इन चीज जूरी है, क्योंकि इसके ठूबर चलो, अपना काम तो हम लोगों को बताएं, नाटक देखने तो लोग नहीं आते, ये दिखा दे हम, क्या हम ये कर रहे हैं, ये अपने हमें बहुत बड़ा विडम बना है, ये ऐरॉनिकल एक्ट है, बड़े विचार करने वाली बात है, ल जंदर कांता नाम से, उसमें आपने पंडित जगनात का किरदार किया था, जो कि काफी प्रसिद्ध भी हुआ था, तो वो किरदार आपको किस तरह से मिला, उस बारे में कुछ बताईए हमें, किस तरह से मिला था? जी-जी, क्योंकि आपका शिरुवाती समय था, आज से करी तो मतलब जैसे दूसरे सारे रोल मिले, वो भी ऐसे ही मिला, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध प्राप्त हुए, आज भी अगर आपका नाम लिया जाता है, तो कहीं ना कहीं वो किरदार आता है, कि मैं उने किरदार किया था, वो ठीक है, क्योंकि ये इतिफाक होता है, दरसल क्या होता है? जहां तक प्रसिद्धी की बात आपने कहीं, तो कोई भी प्रोजेक्ट जवाब करते हैं. सबसे पहली चीज तो है कि वो प्रोजेक्ट काम्याब होना चाहिए, वो पसंद आना चाहिए. चाहिए वो नाटक है, चाहिए वो टीवी है, धरवाहि है चाहे सिनेमा है वो इतना अच्छा बनना चाहिए कि लोगों को पसंद आए उसमें इतनी पकड होनी चाहिए कि लोग वापस अगला एपिसोड भी देखने को तैयार हो पहली चीज़ दूसरा अगर उसके अंदर आपका मेजर रोल कोई है तो अगर वो प्रसिद्ध हो रहा कोशिष करते हैं जो हमेशा से करते हैं मैνने हर काम में उतना ही चैद किया होगा अब मेरा हो पसंद आ गया लोगों को और वो टोटल प्रोजект अच्छी बन गई उसकी राइटिंग, उसकी मेकिंग, उसके करेक्टर्स, उसकी एक्टिंग, उसकी कास्टिंग, सब जाके इतने ही हित हो गया इसलिए आज उसके चर्चा करते हैं क्योंकि वो मेरा पहला इने सेंस इतना लंबा इतना बड़ा रोल था हो प्लस सिर्फ वो पंडित जगनाथ ही उसमें मेरा डबल रोल था, जो एक पंडी जग्यनाथ का भाई था एक, नेगेटिव था जो, शनी, वो भी बहुत लोगों को पसंद आया, तो वो कई बार तो ऐसा लगता था कि बतला पूरी कहानी उस एक करेक्टर और उसके भाई और उसके कई अपिसोर्स तो ऐसे हैं, जो सिर्फ उन दोनों के इर्दगिर्द वो कहानी बुनी हुई है, और अदरवाइज भी पूरे सीरियल के अंदर जो में पांच-छे-आठ लोग थे, उन में से एक बड़ा की केरेक्टर था, इसलिए वो सीरियल इतना हिट हुआ, तो वो केरेक्टर हिट हुआ, केरेक्टर हिट होता है, तो फिर वो केरेक्टर, एक्टर को लोग उसी केरेक्टर के नाम से जाने लगते हैं, तो बहुत देर तक, आज भी, आपके बास सही है, के बहुत सारे लोग अभी तक कहता है, वो नहीं भूलता सर आपका, चंदरकानता का, पंडी जगनात, कई लोग शनी को जादा पसंद करते थे, वो एक अलग बात है, वो व्यक्तिगत पसंद ना पसंद की बात है, बढ़ टैस करक्त है, और जहां तक आपने पूछा मिलने का, तो मुझे कौन से रोल कब कैसे क्यों मिले हैं, इसका मेरे पस कोई जवाब नहीं, मुझे नहीं मालूम कैसे मिले, म मैंने कोशिश हमेशा की है, लेकिन काम कैसे मिले, वो मुझे कोशिश ना दबाती थी, ना आज आती है, ना मुझे पता क्यों कोई मुझे कास्ट करता है, वो अपने आपी, तो सर आपका बड़पन है, आप ये कह रहे हैं कि कोई मुझे क्यों क्यों कास्ट करता है, नहीं क को हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे कोई ऐसे मेरे पार संदेश नहीं हूं और नामक भी बहुत बड़ा मैंने कोई अचीव किया है कि मैं बड़ा लोगों को कि ये करो ये करो ये करो ऐसे हैं बहुत सारे लोग जिनके पास इस तरह के बहुत सारे संदेश हैं नई बच्चों के लिए मैं तो खुद अभी तक एक तरह से ढूंटा ही रहता हूँ अपने आपको और क्या होना चाहिए क्या नहीं इतना जरूर है कि एक्टर अगर कोई बनना चाहता है तो उसे अच्छे काम अच्छे एक्टरों के काम खूब देखने चाहिए और हो सके तो अपने आपको भी देखना चाहिए कि मैं करता हूं तो क्या करता हूं मैं कैसे करता हूं ये देखो ये लोग क्या करते हैं उनसे सीखना चाहिए कि कितनी इमांदारी कितनी कॉंसें कितने फोकस तरीके से कितनी महिनत से वो काम करते हैं और थोड़ा सा क्राफ्ट को एक्टि चारेक्टर है, क्या वो करना चाहता है, जीवन में उसका उदेश्चिक है, उसके उसकी पसंद क्या है, उसकी नापसंद क्या है, वो अपने कौन से सहे जो उनके पात्र है, किस से उसके क्या संबंध है, मां से कैसे हैं, बाप से कैसे हैं, या दोस्त से कैसे हैं, या मेरे जो उनके competitors हैं, उनके किसके साथ कैसा संबंध है, ताकि आप उसको जी सकें उन relationships को, और जब उसमें आप विश्वास करने लगेंगे, उन relationships में, तो आपका सारी बाचीत उस particular पात्र के साथ, या उस particular पात्र के बारे में जब आप दूसरे से बात करेंगे, वो जलकेगी, कि आप कि आपके में या ना पसंद कर रहे हैं, उसके प्रत्याध के मन में गुस्ता है, या बहुत प्यार है, या एक भक्ती भाव है, ये बहुत सारी चीजें भेगे, मैंत रहा को समझने की कोशिक करने चाइए, और टेक्स्jatृ में एक बात आरा था है, तो बहर ध् broom येरे आपन और कभी भी अपनी एक्टिंग को लेकर खुश मत हुईए, जादातर उसमें कमियां ढूंडिये, निराश मत हुईए, कमियां ढूंडिये और बेहतर करते जाएए, और आखरी उम्र के आखरी पड़ाव तो आपको लगेगा और बेहतर किया जा सकता है. जी, सर आज आपको यहां पर पंडित सत्यदीव दूबे रासरंग सम्मान से सम्मानित किया जा रहा है, तो इस बारे में आप कुछ कहिए. उसमें मैं क्या कहूंगा? रासकला मंच ने मुझे इस सम्मान के लिए चुना, इतने इज़त दी मुझे बुलाया. मेरा स्वभाग्य है, मैं खुश हूँ, बहुत अच्छे से और्गिनाइज किया हुआ फेस्टिवल है, जो दिख रहा है. धन्यवाद कहूंगा, आप अपी तो बी हैर. और फिर खासकर पानीपत में ये हो रहा है, और पानीपत मेरी अपनी जन्मभूमी भी है, वो एक एक्स्ट्रा उसका मेरे लिए एक्साइटमेंट है. सर, जैसे आप NSD गए थे, तो वहाँ पर आपने दोनों चीज़े की थे, आपने डायरेक्शन में भी स्टडी किया और आपने एक्टिंग में भी किया. तो सर, आप जैसे एक्टिंग के लिए ही जाना चाहते तो डायरेक्शन की तरफ आपने कैसे मतलब आपने किस तरह से दो साल तक एक्टिंग करते करते मुझे लगा मैं खराब एक्टर हूँ, बुरा एक्टर हूँ मैं. हालांके पहले साल के बाद ही उस जवाने में उस समय ये तैह हो जाता था कि आपको किस विशेश वर्ग में भेजा जाएगा और वो लोग जो हमारे डिरेक्टर थे उस समय, अलकाजी साब, वो खुद तैह करते थे कि आप किस विधा में बहतर हैं, क्या आपको सूट करता ह आपको कहां जाना चाहिए, तीन विधाएं होती थी, डायरेक्शन, एक्टिंग और टेक्निकल, स्टेज क्राफ्ट बूलते थे उसको, उन्होंने मुझे एक्टिंग में भेज दिया, उनको लगा नहीं, एक्टिंग में ये बहतर है, इनकी थोड़ी सी, जो स्पीच है और डायलॉग डेलिवरी है, हिंदी है, जो भी है, या उर्दू थोड़ा वादा, ठीक है वो, और मुझे भेज दिया उन्होंने, भेज दिया मैं आ गया, सेकंडिय है, लेकिन करते करते मैंने ये पाया कि बहुत कुछ जो मैं करना चाहता हूँ, वो मैं दरसल कर नहीं पाता ह जो कर रहा होता हूँ, वो उतना अच्छा नहीं होता जो मैं सोच रहा होता हूँ, और मेरे मुकाबले में दूसरे जो मेरे सेपाथी हैं, जो दूसरे एक्टर्स हैं, मेरी ही क्लास के, वो कहीं ज्यादा बहतर अपने आपको एक्स्प्रेस कर पा रहे हैं, मैं नहीं कर पा पैशन थी उसके प्रती लेकिन मेरे पास बिल्कुल भी extrovert personality नहीं थी मेरी जो बहुत दिखावा और उस वज़ा से मैंने महसूस किया कि मैं जो करना चाहता हूँ मैं करनी पा रहा हूँ तो कुछ न कुछ कमी है और बहुत मैं निराश और अपने आपको एक defeated महसूस करने लगा और मैंने special एक permission ली कि मैं second year दुबारा करना चाहता हूँ क्योंकि I am not feeling competitive enough confidence नहीं है मुझे लेकिन इसलिए मुझे आप direction change कर दीज़े ये एक बिल्कुली पहली बार इस तरह का एक case आया था कि इस student ने इस तरह की application दी थी मगर हमारे directors ने और teachers ने advisory committee ने आपस में meeting करके इस बात का फैसले लिया ठीक है कोई student अगर इस तरह से देखना चाहरा है चीज़ों को और वो करना चाहता है एक साल extra अपने बूते पर extra लगाने को तयार है तो उसको इतना मिलना चाहिए तो फिर मैंने वो change करके direction में आ गया कभी-कभी कान आप सीधा में पकड़के ऐसे पकड़ते हैं आप direction में आने के बाद मैंने महसूस किया कि जब मैं अपने actor से कोई scene करना है उनसे बात करते करते मैंने महसूस किया कि मैं जब बात कर रहा हूँ उस बात उनको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ किसी scene को तब वो मेरा पूरे एक्टिंग को लेकर मेरे जो apprehensions थे जो मेरे डर थे, doubts थे और जो मुझे लगता था कैसे किया जाए उस समझा, as a director जब मैं उनसे बात कर रहा हूँ तो मुझे लगा रहा हूँ तो बहुत ही आसान हो गया है acting तो बहुत ही आसान चीज़ है मगर उसके लिए मुझे एक third दिरिश्टी कौन से जब मैंने देखा चीज़ों को totality में देखा, as a director देखा तब वो acting मेरे लिए बड़ी आसान सी दिखने लगी मुझे तो उसका नतीज़ा ये हुआ कि शुरू में दो चापास कर किया मैंने as a director काम करता था थेटर में काफी पांच साथ साल मैं दस-पंदा साल बलके लेकिन साथ साथ मुझे धीरे-धीरे कुछ role भी मिलने लगे main role, उनके भी बड़ी तारीफ होने लगी और with the result कि जब मैं 12 या 13 साल के बाद मंबई गया 85 में, 72 में पास करके तो वहां मुझे acting के जो जो offer आने लगे और तब तक वैसे भी वह सारे complexes से निकल चुका था मैं acting बहुत ही मुझे लगता तो कोई as long as एक आदमी करना चाहता है और उसे विश्वा से अपने director के उपर और script को लेकर समझ गया है script के अंतर द्वंध, अंतर संबंध आपस के एक दूसरे के और प्लस उसकी यात्रा क्या है character की और climax क्या है, क्या down है, क्या वो सब clear हो गया था तो acting मतलब मुझे लगा था एक ही बात है acting करनी है, direction करना है और वहां जाकर मुझे acting के काफी offer आने लगे जाते ही बंबई जब मैं गया तो नतीजा यह हुआ कि आज मैं actor की नाम से ही जाना जाता हूँ theater में जब मैंने pass किया था और उसके 10 साल तक भी मेरे को as a director ही जाना जाता था तो यह यात्रा ऐसे ही होनी थी शायद sir आप से बात करके बहुत अच्छा लगा और sir मेरा सबहागय है कि मैंने आपका इंट्रिव लिया और मेरी पूरी टीम का भी सबहागय है sir तो अपना यह कीमती समय देने के लिए रास्कला मंच की तरफ से और मेरी पूरे मतलब मेडिया मंच की टीम की तरफ से मैं आपका धन्यवाद करती thank you so much thank you झाल झाल